मैं डॉक्टर इरशाद खानम और आप सभी लोग देख रहे हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल iLawTalks। आज हम इंश्योरेंस अरेस्ट के विषय में चर्चा करने वाले हैं। क्या है इंश्योरेंस अरेस्ट? और केजरीवाल की गिरफ्तारी के मामले में आपने देखा होगा कि इस शब्द का इस्तेमाल किया गया है। दिल्ली के जो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, उनके पक्ष में जो जाने माने वकील अभिषेक मनु सिंघवी है, वो हाईकोर्ट में पैरवी कर रहे हैं। केजरीवाल को जमानत दिलाने के लिए सिंघवी ने अपना तर्क दिया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री की सीबीआई द्वारा गिरफ्तारी को इंश्योरेंस अरेस्ट के तौर पर देखा जाना चाहिए। उनका तर्क ये है कि केजरीवाल के खिलाफ सीबीआई के पास कोई सबूत नहीं था। जांच एजेंसी तो उन्हें गिरफ्तार भी नहीं करना चाहता था। हालांकि जैसे ही सीबीआई को लगा कि ईडी की ओर से दर्ज किए गए मामले में केजरीवाल जमानत पर जेल से बाहर आ जाएंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया। ये इंश्योरेंस अरेस्ट है और कुछ नहीं। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर इंश्योरेंस अरेस्ट होता क्या है, तो आइए जानते हैं कि क्या है इसका मतलब। जेल से निकलने से रोकने की कोशिश। असल में इंश्योरेंस अरेस्ट का सिर्फ इतना मतलब है कि एक मामले में अगर किसी व्यक्ति को जमानत मिल जाए तो उसे तुरंत ही दूसरे मामले में गिरफ्तार कर लिया जाए, या फिर किसी एक जांच एजेंसी से जुड़े किसी मामले में आरोपित को जमानत मिल जाए तो किसी और मामले में दूसरी जांच एजेंसी उसे गिरफ्तार कर ले। इससे आरोपित जेल में ही रहेगा। अब क्या इंश्योरेंस अरेस्ट जो है कोई लीगल टर्म है? तो इंश्योरेंस अरेस्ट कोई लीगल टर्म नहीं है। कानूनी मतलब अगर हम इस शब्द का निकालें तो इंश्योरेंस अरेस्ट जैसा कोई लीगल टर्म नहीं है। इसका मतलब, इसका अर्थ सिर्फ इतना है कि एक के बाद एक ऐसे मामले बनाकर रखना जिसके चलते कोई व्यक्ति जेल से बाहर ही ना आ पाए। इसे अलग-अलग मामलों में लंबे समय तक जेल में रखने का मामला कह सकते हैं। जैसे केजरीवाल के मामले में यह माना जा रहा है कि ईडी की ओर से दर्ज किए गए केस में उनको जमानत दे दी जाएगी, इसलिए उनको सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया है। यही है एक के बाद एक केस में गिरफ्तारी। तो आज हमने एक छोटे से वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि इंश्योरेंस अरेस्ट क्या होता है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, आपके लिए ज्ञानवर्धक रहा हो, तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स के साथ साथ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।